नमस्कार, आज हम संख्याओं के साथ खेलेंगे, जी हाँ, खेलेंगे, क्योंकि पढ़ने से ज़्यादा मुझे ऐसा लगता है कि विद्यार्थी खेल कर ज़्यादा सीखते हैं, आएए चलते हैं जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, हमने यहाँ पर संख्या चकर बनाए हैं और इस संख्या चकर में सभी मान दिखाए हैं इकाई, दहाई, सैंकडा, हजार, दस हजार, लाख, लाख धक के वैल्यूस हम यहाँ पर दिखाएंगे मेरे पास ये एक कटोरी में फोड़ी सी ये गीटिया है इन गीटियों के मदद से आज हम संख्या चक्र ये एक गेम है जो खेले इस कटोरी में से मैं कुछ गीटियां अपने हाथ मेरूंगा और इन गीटियों को हम यहाँ पर फेंग तैंगए अब देखना ये है कि कौन से संख्या चक्र में कितनी गिटियां पड़ी जैसा कि आप यहां देख सकते हैं 21 स्थान वाले संख्या चक्र में 1, 2, 3 गिटियां पड़ी है तो हम यहां पर 21 स्थान पर लिखेंगे 3 इसी प्रकार से दहाई स्थान पर 1, 2, 3, 4, 5 पाँच गिटियां हैं तो यहां हम दहाई स्थान पर लिखेंगे 5 सैक्रा स्थान पर ये गिटि क्योंकि जादा दहाई वाली तरफ है इसे हम दहाई में गिनेंगे सैक्ड़ा वाले संख्या चक्र में एक भी गिटी नहीं पड़ी है इसलिए सैक्ड़ा स्थान पर आ जाएगा शुन्य उसके बाद हजार वाले संख्या चक्र में सिरफ एक गिटी है तो हजार वाले स्थान पर आ जाएगा एक इसी प्रकार से दस हजार वाले संख्या चक्र में भी एक ही गीटी है इसलिए दस हजार वाले खाने में भी आ जाएगा एक और जैसा कि यहां हम देख सकते हैं कि लाख वाले संख्या चक्र में एक भी गीटी नहीं है तो यहां हम लाग फाले स्थान पर शूने लिख सकते हैं और क्योंकि यह है सबसे 22 स्थान पर है तो इसे ना भी लिखेंगे तो चलेगा इस प्रकार से हमने ये गीटिया फेंकर जो संख्या बनाई वो है 11,000 त्रेटपन इसी प्रकार से विद्यार्थी बार-बार गीटियों का प्रयोग करके गीटियों की मदद से खेल-खेल में संख्याओं को निरूपित करना सीखेगा संख्याओं के मान सीखेगा इकाई, दहाई, सैक्रा, हजार इन स्थानों पर संख्याओं को कैसे रखा जा सकता है वो सीखेगा तो खेल खेल में संख्या चक्र बनाकर संख्या चक्र पर गीटियां किराकर बच्चा संख्याओं के बारे में सीख सकता है